गुरूर देवो महेश्वता, गुरूर साक्षाद परम ब्रम्हा, तस्मई श्री गुरु पे नमा मौनियम अफश्या के दिन क्या दान करने से हमको जो है लाव होता है, इसके साथ साथ मौनियम अफश्या एक मात्र ऐसा दिन है, अगर इस दिन हम अपने जो हमारे पित्र होते हैं, हमारे पित्रों को भी हम कहते ना कि खुश कर सकते हैंगे, उसके लिए क्या सरल उपाएंगे वो इस वीडियो के माद्यम से हम आपको आज जानकारी देंगे और एक और विशेस उपाय बताएंगे अगर किसी व्यक्ति पैसे की दिक्कत है, कर जाए या पैसा नहीं आता है तो विशेस उपाय वो मौनियमा विश्या के दिन करेगा तो निश्यत रूप से उसको जो है धन की प्राप्तोगी मालच में उससे प्रसन्न होगी तो सबसे पहले हम यह कहिंगे कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैंगे मनुरिशी के नाम पर ही मोनी सब्द की उत्पत्ति हुए मोनी का अर्थ होता हैगा मोन रहना मोन यानि सांत रहना हमारे चित सांत होता हैगा तो इश्वर जो है हम जब आरादने करते हैं किस्र पक्ष की माग मास की हमावश्या को हम लोग जो है मौनिय हमावश्या कहते हैं चुकि इस दिन इसनान का विशेश महत्व होता हैगा तो जो भी पबित्रन नदियां हैं उसके किनारे आप देखेंगे बहुत सारे हज्जारों की संक्या में करोनों की संक्या में लोग जाते हैं और इसनान करते हैं सन 2022 में मौनिय मवश्या कब है इसके लिए बहुत सारी ब्रहनतिया हैं तो इस टाइम को भी आप जो है नोट कर लीजिए 31 जनवरी को दिन में दो बचके 18 मिनिट से कई जगे आप देखेंगे तो रात में दो बचके 18 मिनिट का आगया गा लेकिन दिन में दो बचके 18 मिनिट से एक फरवरी को ग्यारा बचके 16 मिनिट तक मौनिय मवश्या का टाइम हैगा समय है अब चुकि यहां इसनान का महत्व होता है तो हम लोग मौनिय मवश्या एक फरवरी को इसनान करेंगे इसनान करने के पाद एक संकल्प करेंगे, ब्रत कर सकते हैं, ब्रत में मीठागा सकते हैंगे, संकल्प में हम क्या दान करेंगे, वो हम स्वयम संकल्प कर ले, इसके अलाबा मोन धारन करेंगे, और ऐसा माना जाता है कि अगर आप को इस दान कर रहेंगे, और दान करने कि अगर सब गहंटे पहले भी आप मुहन ब्रत धारण कर लें, तो आपको 16 गुना फल प्राप्त होता हैगा, भगवान विश्णू, भगवान शिव का ध्यान करेंगे, विश्णू चालीसा का पार्ट करेंगे, या विश्णू सहस्तर नाम का भी पार्ट कर सकते हैंगे, वो और अच्छा होगा, इसके अलावा हम अनाज, तेल, गोड, कंबल, पलंग, गोशाला में गायों के लिए भोजन, इत्यादी हम दान करेंगे, और अगर किसी निर्मार धीन मंदर में, अगर आप भवन शामगरी का, जो मंदर में सामगरी लगती है, उसका दान करेंगे, तो वो कहते कि वो एक अगर गुना फलदाई मना जाता है, तो वो सबसे अदा फलदाई हैगा, इसके अलावा, चुकि अमावश्या हमारे पूरवजियों के लिए बहुत सुम मना जाता है, अगर हमारे पित्र दोस है, हमारे पित्र हम से रुष्ट है, तो हम पित्रों को खुस करने के लिए, इस इसके अलावा हम पूरवजों के लिए दान करेंगे हम पिंड़ दान भी कर सकते हैं तरपड़ां भी कर सकते हैं इस दिन वो लापकारी होता है गा तो इस दिन हम अपने पूरवजों के लिए जो भी अथसंभा होगा वो हम दान करेंगे तो दोस्तो आज के लिए एक विशेश सुपाय जो लोग धन की दिक्कत रहती है इनके संग में पैसा नहीं आता हैगा करजे में धन पर आप नहीं हो रहाएगा तो विशेश सुपाय से आप नोट करने हैं मौनी अमावश्या के दिन इशान कौन में इशान कौन का अरत होता हैगा पूर्व और उत्तर का कौना नौर्थ और इस्ट का जो कौर्नर होगा वहाँ पर हम एक देसीगी के दिया जलाएंगे और एक लोट में जल रखेंगे और उस जल को 24 घंटे वहीं रखे रहने देंगे और अगले दिन उसे किसी ब्रक्ष में डाल देंगे इस उपाय करने से मैं दावे से कह सकता हूं कि जो है आपके धन की जो दिक्कते हैं वो दूर होगी दोस्तों हमारे अगर वीडियो अच्छे लगा तो इस वीडियो को लाइक जरू कर देना और बैल आइकोन को वीदा वा लेना चैनल को सब्सक्राइब करी देना जिससे आपको पृतेएग वीडियो सब्भ़ा मिल सके आप हमारे अगले वीडियो के लिए फिर हमारे सिंख बने रहें तब तक लिए रादे रादे जायें